सलाम है प्रेमु कोली को वो एक हिंदू जिसने एक मुसल्मान डॉक्टर शाह नवास के जले हुए जसदे खाकी को अपने कंधों पर उठाया जली हुई लाश जले हुए जिस्म को अपने कंधों पर उठाया और खंटों दोड़ता फिरा वो जगा ढूणने के लिए जहां पर उस जली हुई लाश को उस जुनूनी हजूम से जुनूनी मुसल्मानों के हजूम से बचा सके और फिर एक जगा एक गड़ा खोत कर डॉक्टर शाह नवास के जिस्म को वहाँ पर दफनाया प्रेमु कोहली एक हिंदू पच्चिस करोड मुसल्मानों के समाज के मुँण पर एक तमाचा है क्यूंके वो डॉक्टर शाह नवास के जिस्म को बचा रहा था हालांके उसकी अपने धरम में मरने के बाद चिता को आग लगाई जाती है लेकिन उसको इतनी समझ है कि इस मजब में ऐसा करना मना है लेकिन वो दरजनों और सेंकडों मुसल्मान जो डॉक्टर शाह नवास के जिस्म को कबर से निकाल कर जला रहे थे उन्होंने ऐसा नहीं सोचा डॉक्टर शाह नवास का कतल मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान की तारीख में ब्लैस्मेमी तोहीन मजब तोहीन पेगंबर के नाम पर वो कतल है जिसने ये बताया है कि ये समाज ये सोसाइटी जनूनियत की किस इंतहा को पहुँच चुकी है लेकिन भाई सलाम है सिंधियों को सिंध की उस सोसाइटी को जनूने जोक दोड़ जोक और ग्रुप्स में बड़ी तादाद में निकल कर इहतजाज किया है और डॉक्टर शाह नवास की कबर पहुँच कर वहां पर सचल सरमस्थ से लेकर जो सूफी सिंध के गुजरे हैं उनकी नजमे उनके तराने वहां पर गाए हैं डॉक्टर शाह नवास को तोहीन मजभब और तोहीन पेगंबर के नाम पर पुलिस ने मारा है पहले ऐसा होता था कि तोहीने मजभ या तोहीने पगंबर का जब इल्जाम लगता था तो हजूम जमा होकर उस बंदे को चौक में निकाल कर या पुलिस से छीन कर मारा करता था लेकिन अब ये वतीरा बन गया है कि पहले कोईटा में एक ऐसा वाक्या होता है और फिर सिंद में उमर कोट में ये वाक्या होता है कि डॉक्टर शाहनवास को पुलिस के हवाले किया जाता है कि जब उनके उपर हमेशा की तरहां एक मस्जिद का खतीब, मस्जिद का मॉलवी, मस्जिद का मुला इल्जाम लगाता है कि डॉक्टर शाहनवाज ने सोशल मीडिया पर तोहीने पेगंबर की है अब वो मस्जिद का मुला उसके पास इतना टाइम था और होता है मुलाओं के पास कि वो बैठकर सोशल मीडिया देख रहे होते हैं कि उनके इलाके के कौन से आदमी ने तोहीने मजभब की है तोहीने रिसालत की है ताके फौरी तौर पर उनके खलाफ फत्वा लगा कर लोगों को जमा करें और उसके बाद उनको कतल कर दें मार दें या जला दें तो हमेशा की तरह एक मॉलवी वहाँ से उठता है और वो कहता है कि डॉक्टर शाहनवाज ने सोशल मेडिया पर कुछ ऐसा लिखा है और उसके बाद डॉक्टर शाहनवाज के खलाफ लोग जमा होते हैं मुल्लाओं की बड़ी तादाद वहाँ पर जमा होती है और पाकिस्तान के अंदर मौजूद ऐसी पुलिटिकल पार्टियां जो अब बन चुकी है जो मजभी जमाते थी लेकिन अब सियासी जमाते भी बन चुकी है उनके लोग इकटे होते हैं सरतन से जुदा का नारा लगाते हैं डॉक्टर शाहनवास के रिष्टेदार दोस्त आराम से चैन की नीन सोई थे कि डॉक्टर शाहनवास पर ये जो जूटा बलैसफैमी का अलिगेशन है उसके बाद उनको पुलिस के हवाले कर दिया गया है हजूम ने उनको काबू नहीं किया और अब वो बच गए हैं तो उनको पता यह चलता है कि पुलिस डी आइजी ने डॉक्टर शाहनवास को मार दिया है एक पुलिस मुकाबले में मारा गया है तो अब क्या ऐसा होगा कि पुलिस ही ये काम कर दिया करेगी लेकिन डॉक्टर शानवास की अभी आपको जब ये पता चलेगा के हुआ क्या है moment to moment हर लमा गुजरने के बाद तो शायद आप अपने जजबात पर काभू ना रख सकी डॉक्टर शानवास की बेटी जो के बहुती कम उमर लड़की है और उनकी वाइफ और उनके फादर की तरफ से ऐसी स्टेटमेंट सामने आ रही है जिसमें ये बताया जा रहा है कि उनकी F.I.R. दर्ज नहीं हो रही उनको प्रेशराइस किया जा रहा है उन्होंने D.I.G. आईजी से लेकर उन सब लोगों के नाम सामने रखे हैं जो उनके बाप, शोहर या बेटे के कतल के जिम्मेदार हैं लेकिन उस मौलवी तक को भी तक नहीं पकड़ा जा सका जिसकी वीडियो सामने आई जिसने 50 लाक इनाम रखा था डॉक्टर शाहनवास के सर पर के इसने तोहीने रिसालत की है तो इसको पकड़ कर मार दिया जाए सब खुले फिर रहे हैं और इनी में से लोग जो के अथोरिटीज हैं आईजी, डी आईजी और ऐसे लोग जो पीपल्स पार्टी के मेंबर हैं वहाँ पर जो पुलिटिकल पार्टी रूल कर रही है उसके मेंबर हैं तो बिलावल भुटो और प्रेजिडेंट आसिफली जर्दारी के लिए इस वक्ति ये बड़ा ही शरम का मकाम है कि वो उनकी पार्टी, पुलिटिकल पार्टी जो प्रोग्रेसिव पार्टी कही जाती है जो लिबरल पार्टी कही जाती है जो सेकुलर पार्टी कही जाती है उनकी हकूमत में, उनके एक्तदार में वहाँ पर ये हो रहा है और वो लोग जिनके उपर डॉक्टर शाहनवास के कतल का इल्जाम आ रहा है वो उस पुलिटिकल पार्टी के मेंबर हैं और खुले छुटे फिर रहे हैं तो आपके सामने रखते हैं के यह हुआ क्या आपको यह भी बताती चलूँ के कहा यह जा रहा है के डॉक्टर शाहनवास को कतल इसलिए किया गया क्यूंके डॉक्टर शाहनवास उस इलाके के हिंदूओं का मुफ्त इलाज किया करते थे डॉक्टर शाहनवास वहाँ पर जो ह मुफ्त दवाईयां दिया करते थे तो मुफ्त इलाज करने वाले क्योंके वो हिंदूओं का मुफ्त इलाज कर रहे थे तो वहां के जो मुला थे और रिलिजिस पार्टियां थी उनको ये बात पसंद नहीं थी इस वज़ा से डॉक्टर शाहनवाज के उपर ये ब्लैसफेमिका आलजाम लगा कर उनको कतल किया गया है ये वाली भी इस वक्ट सोशल मीडिया पर खबरें सामने आ रही और ये बड़ी हद तक सच हो सकता है ऐसा किया गया है और किया गया होगा बीबीसी इस वक्ट मेरे सामने उपन है वाइस ओफ अमेरिका भी मेरे सामने उपन है गार्डियन में भी छप चुका है BBC लिखता है कि हम जलती लाश के शोले देख रहे थे और आस पास खड़े लोग नारे लगा रहे थे लोगों को जो मॉल भी उकसा रहा था उसके पास डॉक्टर शाहनवाज ने कुरान पढ़ना सीखा था उसको शाहनवाज की जहनी सहत के बारे में भी इल्म था कि वो डिप्रेशन के भी शिकार है लेकिन फिर भी वो बाज नहीं आया ये डॉक्टर शाहनवाज की एक करीबी रिष्टेदार के अलफाज है जो लॉयर किया गया उसके मश्वरे से डॉक्टर शाहनवाज की गिरफतारी पेश की गई थी और रात को खाना का कर बेफिक्र होकर उनके रैलेटिव सो गए कि पुलिस के हाथों में अब वो महफूज है लेकिन रात को मीडिया पर खबरें आएं कि उनको मार दिया गया है उनके रिष्टेदारों ने उनके आखरी रसूमात अदा करने की कोशिश की लेकिन वहाँ पर उस्से में मौजूद लोगों ने उनकी लाश को नजरे आतिश कर दिया आग लगा दी डॉक्टर शाहनवास की कजन ने बीबी सी को बताया कि किस तरह उनके घर की खवातीन घंटों मैयत का चेहरा देखने के लिए कोशिश करती रही उन्होंने बताया कि वो खवातीन बेपरदा घर की चार दिवारी से कभी नहीं निकली थी लेकिन लाश लेने और आखरी बार डॉक्टर शाहनवास का चेहरा देखने के लिए सहरा में डैजर्ट में नंगे सर और नंगे पाउं दोड़ती रही डॉक्टर शाहनवास की कजन ने बताया कि उन्हें पता चला कि लाश को गाउं के अंदर नहीं आने दिया जा रहा तो वो और घर की दूसरी खवातीन बिना चपल पहने और नंगे सर वहां दोड़ी पहले गाउं के वडेरे के घर गएं ताके उनकी मदद ले सकें लेकिन उन्होंने दर्वाजे नहीं खोले उसके बाद मसाजिद के खतीबों के घरों पर गएं मस्जिदों के मुलाओं के घरों पर गएं और उन्होंने भी दर्वाजे नहीं खोले उसके बाद एम्बुलेंस की तरफ दोड़ी लेकिन उनके मामू कार में लाश ले गए फिर वो घर वापस आ गए उन्होंने फिर दावा किया कि जब वो घर वापस पहुँची तो उन्हें पता जला कि लाश की बेहुरमती कर रहे हैं लाश को जला रहे हैं उसके बाद ये औरतें घर की ये खवातीन ये लेडीज दोबारा उस तरफ जमीन की तरफ दोड़ी जहां लाश लेकर गए थे हांदान वाले अभी रास्ते में थे तो लोग वहां भी पहुंच चुके थे वो हजूम वो जनूनी मुसल्मान वहां भी पहुंच चुके थे जिनके पास असलिहा, पेट्रॉल, कुल हाडियां थी और उन्होंने लाश चला दी कबर से निकाल कर लाश जला दी इस दोरान जलती लाश के शोले उपर तक जा रहे थे और उनके घर वाले देख रहे थे और आस पास खड़े लोग नारे लगा रहे थे नारे कौन से आपको पता है सर्तन से जुदा, अल्ला हुआ अकबर और या रसूल अल्ला, ये नारे लगाए गए मामू ने पानी डाल कर आग भुजाई और वो हातों में लाश लेकर कभी इस तरफ जा रहे थे और कभी उस तरफ उन्हें चेहरा भी नहीं देखने दिया गया और तमाम कजन्स और बाकी खवातीन रोते पीटते घरों को वापिस चले गए फिर इसमें लिखा है कि लाश दफनाने पर ये कॉन्फिक्ट क्यों हुआ, जगड़ा क्यों हुआ डॉक्टर शाह नमास के करीबी रिष्टेदार ने बीवी सू को बताया कि जब उन्हें किसी कबरस्तान में डॉक्टर शाह नमास की दफनाने की रिज्वल्स की इजाज़त नहीं मिली तो उन्होंने लाश को अपनी जो उनकी मलकित में थी जमीन वहां पर दफनाने का फैसला किया था उनका कहना था कि सुभा चार बजे के करीब शाहनवास के वालिद फादर एम्बूलेंस में लाश लेकर आये लेकिन मुश्टर लोगों ने एम्बूलेंस को गाउं में नहीं आने दिया जिसके बाद एम्बूलेंस ड्राइवर ने जो के प्रेमू कोली है जिसका मैंने इस प्रोग्राम के स्टार्ट में जिक्र की है वो हिंदू प्रेमू कोली जो के डॉक्टर शाहनवास के वालिद का उनके फादर का ड्राइवर है लाश एक कार में डाली गई जिसकी खिड़की से उसके पाउं भी बाहर थे उन लोगों के मताबिक डॉक्टर शाहनवास को दफनाने के लिए जहां लेके गए जो उमर कोट से 40 किलोमीटर के डिस्टन्स पर एक चोटा सा टाउन है लेकिन वहाँ भी मजभी जमात, रिलिजियस पार्टियों, पुलिटिकल पार्टियों भी है उसके अंदर, उसके कारकुन, मेंबर्स और लोगों की बड़ी तादाद वहाँ पर भी पहुँच गई मजभी जनूनी, जनूनी मुसल्मान वहाँ पर भी पहुँच गई कबरस्तान में तत्फीन की अजाज़त नहीं दी गई, तो वो मयद को सहराई इलाके में ले गए और अपनी जमीन पर ले गए, जहांके उनोंने उनको दफनाने की कोशिश की, लेकिन वहाँ भी मुश्टही लोग आ गए, और धंकियां देने लगे, लोगों ने उन से को लेट होती रही है, जिसमें उनने कहा कि उनका ये बहुत पुराना फेस्बुक का अकाउंट है, जो के हैक हो चुका और वो इसको इसको इस्तमाल भी नहीं करते, और इसके लिए एफ आई और रेंजर्स को कहा जाए, और वो जब इसकी तफ्तीश करेंगे तो पदा चल उनको इल्म हो जाएगा, और जिस रोज उनके खला मुकदमा दर्ज किया गया, उस दिन पेगंबर इसलाम की विलादत का दिन था, उस दिन पेगंबर इसलाम के पैदा होने का दिन था, जशन एद मिलाद النभी मनाया जा रहा था, जिस दिन एक शक्स को उसके पर छूटा ग जेलों में मौझूद हैं, सल्मान तासीर से लेकर आसिया बीवी तक, कितने ही हिंदू, कितने ही मसीही क्रिस्चन्स, कितने ही एहमदीज, और कितने ही कई मुसल्मान जिन को इस ये इल्जाम लगाकर मार दिया गया, या वो इस वक्त कैदमी है, जुनेद हफीज, एक ऐसा intelligent नौजवान पाकिस्तान का, जो कई सालों से जेल में हैं और उसको वो नहीं निकल पा रहा, उसको नहीं निकला गया, उसको रिहानी किया गया, हलंकि उसके पर जूटा मुकदमा दर जाया, कई बार, बारहा, मेरे खिलाफ धंकियां आती हैं, आती रहीं, और threat किया जाता ह हैं, आप तो अहमदी हैं, ये फत्वे लगने शुरू हो जाते हैं, आपको देखा जा रहा है, इसके उपर धंकियां दी जाती हैं, मेरे फैमली के खिलाफ, मेरे हस्बन के खिलाफ, धंकियां आती रहीं, उनके उपर फत्वे लगते रहें, उनके उपर हमले होते रहें, औ बात करते हैं, इसके उपर हो लकलीली जिन्दा है, जिनको धंकी आती हैं, या जो बच जाते हैं, और उनके उपर हमले भी होते हैं, लेकिन वो किसी तरीका से तो वो बहुत लकली hay और उनकी वाइफ के वो स्टेटमेंट्स दिखा रही हूं, कि जिसमें उन्होंने ये क्लेम किया है कि जो मुल्जिमान है उनको नहीं पकड़ा जा रहा उनको खुली छूट है और वो बहुत इंफ्लुएंशल है डॉक्टर शाहनवास की वाइफ ने ये विडियो रिकॉर्ड की है जिसमें उनका कहना है कि उनकी F.I.R. दर्ज नहीं हो रही और उनके उनके उपर प्रेशर डाला जा रहा है डॉक्टर शाहनवास के वालिद पर प्रेशर डाला जा रहा है उनको प्रेशराइस किया जा रहा है और इसी तरह उनकी नौ उमर बेटी ने उन सबके नाम लिए हैं कि ये जमेदार है उनके वालित के कतले के क्या ये जिनके नाम लिए जा रहे हैं आईजी से लेकर डी आईजी तक वो डी आईजी जिसने खुशियां मनाई हैं उसके अपर फूलों की पतिया निचावर की गई पूलों के हार पहनाए गए, यह कैसी सुसाइटी है, कि जो मार रहा है उसके बाद उसको, और वो इतनी बड़ी अथॉरिटी है, तो क्या आपने आईजी और डी आईजी क्रिमिनल्स बनाए हुएं, प्रेजडेंट अफ पाकितान आसिफ अली जर्दारी साहब, जब किसी और सुबे में पंजाब में ऐसा कोई कतल होता है, तो लोग बाहर नहीं निकलते, इसके बाद उस घर में नहीं जाते, जहां पर वो पहुँचके उनके साथ, उनको पुरसा दें कि आपके साथ ही हो गया, यह सिंध है, जहां पर यह हो रहा है, क्योंकि वहाँ के लोग बढ़े लिखे हैं, वहाँ के अभी भी लोग प्रोग्रेसिव मौजूद हैं उस सुसाइटी में, लेकिन आप देखिए कि हकुमत क्या का रही है, ऐसे लोगों को आपने लगाया है, आईजी और डी आईजी बना कर, चारण जो वड़ो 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 एहम किरता रहे मुझे बाबा जे कतल में आईजे, उनने जिलास के साड़ी वाई, उनने के एड़ी वड़ी फासी देन कपे,